ठियोग के विधायक राकेश सिंघा ने Shimla में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि ठियोग के जंगलों में अवैध कटान हो रहा है, लेकिन वन माफियाओं पर शिकंजा कसने के लिए सरकार व प्रशासन द्वारा कोई भी कार्रवाई नहीं की जा रही है। राकेश सिंघा ने कहा कि यदि सरकार द्वारा इन वन माफियाओं पर कार्रवाई नहीं की जाती है तो आने वाले दिनों में जनता के साथ मिलकर एक बड़ा आंदोलन क्षेत्र में खड़ा किया जाएगा।
Shimla जिला के ठियोग क्यारी जंगल में वन माफिया राज बढ़ता जा रहा है। लॉकडाउन के दौरान इस जंगल में अनगिनत पेड़ काटे गए और प्रदेश सरकार मूक दर्शक बनी बैठी है। ये बात सीपीआईएम नेता एवं विधायक राकेश सिंघा ने वीरवार को Shimla में पत्रकार वार्ता के दौरान कही। उन्होंने कहा कि सरकार के संरक्षण के बिना ये कार्य संभव नहीं है। उन्होंने कहा कि चाहे वो पूर्व की कांग्रेस सरकार हो या फिर वर्तमान की भाजपा सरकार, दोनों ही सरकारों ने इन वन काटुओं को खुली छूट दे रखी है। राकेश सिंघा ने कहा कि Shimla जिला के ऊपरी क्षेत्र के ठियोग, सराज, क्यारी, चक के जंगलों में पौधरोपण की आड़ में कुछ लोगों ने न केवल पेड़ कटान किया बल्कि उन्हें उखाड़ फेंका और जंगल को भी जला दिया। उन्होंने कहा कि इन वन काटुओं ने हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के आदेशों की भी धज्जियाँ उड़ाई हैं। सिंघा ने कहा कि जुलाई में स्थानीय लोगों के माध्यम से डीएफओ को ज्ञापन सौंपा जाएगा और मांग की जाएगी कि कोर्ट की अवहेलना के चलते पूरे क्षेत्र को सील किया जाए जब तक कि पूरे मामले की जांच नहीं हो जाती है। सिंघा ने प्रदेश सरकार को चेताया कि अगर वन माफियाओं के खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती है तो आने वाले समय में उग्र आंदोलन होगा, जिसकी जिम्मेवार प्रदेश सरकार होगी। उन्होंने कहा कि स्थानीय जनता ठीक उसी तरह बड़ा जन आंदोलन करेगी जिस तरह कांग्रेस काल में गुड़िया को न्याय दिलाने के लिए किया गया था।
ठियो के, सरो के, क्यारी, चक और जंगल के अंदर एक बहुत बड़ा करप्शन का एक स्कैंडल चल रहा है, जिस विषय को लेकर वहां के लोगों ने ये फैसला लिया है कि अगर सरकार और सरकार का तंत्र उस जंगल के अंदर गैर कानूनी कटान नहीं रोकेगी और लोगों के अधिकार उसमें बहाल नहीं करेगी तो एक बड़ा जन आंदोलन खड़ा किया जाएगा, जो उस तरीके का जन आंदोलन होगा जिस तरीके का गुड़िया न्याय मंच का आंदोलन हुआ था। अभी बालानंद जी हमारे बीच में हैं, सोन ठाकुर जी है, संदीप वर्मा है, सुरेश है और सरोग के इलाके के लोग हैं, जिन्होंने अलग-अलग सरकार के तंत्र को रिप्रेजेंट किया है, खास तौर पर सब डिवीजन मजिस्ट्रेट ठियोग को, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ है। लेकिन हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर तीन दिसंबर को दिया है, जिस ऑर्डर के तहत रिस्पोंडेंट सिर्फ उसमें वो सेब के पेड़ लगा सकता था जब तक फाइनल ऑर्डर नहीं आए, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण उस ऑर्डर का मिसयूज किया गया है, उस ऑर्डर की धज्जियाँ उड़ाई गई है और उस ऑर्डर की धज्जियाँ उड़ाते हुए पेड़ों का कटान भी किया है और पूरे जंगल को आग लगा दी गई है और जो फॉरेस्ट द्वारा वहाँ प्लांटेशन की थी, एक एक वृक्ष उखाड़ कर फेंक दिया गया है। इसलिए जुलाई के पहले सप्ताह के अंदर जनता की मदद के जरिए डीएफओ ठियोग को मेमोरेंडम सबमिट किया जाएगा और डीएफओ से ये मांग की जाएगी कि क्योंकि हाई कोर्ट के ऑर्डर की उल्लंघना हुई है, उस पूरे एरिया को सील कर दिया जाए।
Bureau report, city channel, Shimla.